Hello Friends, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे टैप चेंजिंग Transformer के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा कि Transformer में टैप चेंजिंग होता क्या है, टैप चेंजिंग से एक्चुअल में मीनिंग क्या होता है, टैप चेंजिंग हम लोग Transformer में करते क्यों है, इंडस्ट्रीज में इसकी रिक्वायरमेंट ही क्यों पड़ती है, On load tap changer क्या होता है, Off load tap changer क्या होता है, ये सब आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि टैप चेंजिंग Transformer से मतलब क्या है। देखिए, कुछ ट्रांसफार्मर्स ऐसे होते हैं जहां आप वोल्टेज रेगुलेशन कर सकते हैं, कुछ ट्रांसफार्मर्स ऐसे होते हैं जहां Transformer का जो आउटपुट वोल्टेज है उसको आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से रेगुलेट कर सकते हैं, उसे चेंज कर सकते हैं। तो ऐसे ट्रांसफार्मर्स जिसका आप आउटपुट वोल्टेज रेगुलेट कर सके, उन ट्रांसफार्मर्स को टैप चेंजिंग Transformer कहा जाता है। और ये जो Tap Changer है, Tap Changer एक ऐसा मैकेनिज्म होता है जो Transformer का आउटपुट वोल्टेज आपको रेगुलेट करके देता है। तो जो Transformer आउटपुट वोल्टेज रेगुलेट कर सकते हैं, जिन Transformer में ये प्रोविजन होता है कि आप आउटपुट वोल्टेज रेगुलेट कर पाए, उन Transformer को हम टैप चेंजिंग Transformer बोलेंगे। और जिस मैकेनिज्म को हम लोग यूज़ करेंगे आउटपुट वोल्टेज को रेगुलेट करने के लिए, उस मैकेनिज्म को हम लोग Tap Changer बोलेंगे। अब दोस्तों बात आती है कि टैप चेंजिंग की रिक्वायरमेंट हमें क्यों पड़ती है। एक बार आपने एक Transformer मंगवा लिया, वो चाहे स्टेप डाउन Transformer हो या स्टेप अप Transformer हो, वो अपना काम इजीली कर रहा है, पर आपको उसका आउटपुट वोल्टेज रेगुलेट करना क्यों है? तो देखिए, बहुत बार ये होता है कि जब आप Transformer का लोड इंक्रीज करते हैं, जब भी आपके Transformer का लोड बढ़ता है तो Transformer का जो आउटपुट वोल्टेज है वो डिक्रीज होने लगता है, क्योंकि जो लोड आप कनेक्ट करेंगे ये Transformer के आउटपुट साइड में कनेक्ट करेंगे, Transformer की सेकेंडरी साइड में कनेक्ट करेंगे। पर जब ये लोड बढ़ता जाएगा तो Transformer का जो सेकेंडरी वोल्टेज है वो वोल्टेज का मैग्नीट्यूड कम होता जाएगा। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। हम लोगों के इंडस्ट्रीज़ में जो Transformer है उसकी वोल्टेज रेटिंग है 66 kV by 11 kV। अब ये 11 kV side हम लोग लोड कनेक्ट करते हैं, तो बहुत बार जब Transformer का सेकेंडरी लोड बढ़ जाता है तो उस केस में जो 11 kV का वोल्टेज है ये कम होके 10.8 kV या 10.6 kV आ जाता है। अब ऐसे में मेरी रिक्वायरमेंट ये है कि अगर सेकेंडरी वोल्टेज 10.6 kV हो गया है तो मुझे इसे वापस से बढ़ाकर 11 kV करना पड़ेगा, क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि ये जो वोल्टेज रेशियो है 66 kV by 11 kV ये हमेशा कांस्टेंट रहे। अगर मेरा वोल्टेज 11 kV से 10.6 kV हो गया है तो मुझे उसे बढ़ा के 11 करना है, और 11 से अगर 11.6 हो गया है तो मुझे उसे कम करके भी 11 करना है। मैं ये चाहता हूँ कि सेकेंडरी वोल्टेज हमेशा 11 पे मेंटेन रहे। तो ये जो आउटपुट वोल्टेज मुझे रेगुलेट करने की रिक्वायरमेंट पड़ रही है, ये करने के लिए मुझे Tap Changer का यूज़ करना पड़ेगा।
अब दोस्तों एक सवाल ये भी आएगा कि ये जो Tap Changer है, ये Tap Changer Transformer में लगाया कहाँ जाता है, एक्चुअल में ये काम कैसे करेगा, ये कनेक्ट कहाँ पर होगा, ये सवाल भी आपके माइंड में आता होगा। तो एक चीज़ आप हमेशा ध्यान रखना कि ये जो टैप चेंजर्स होते हैं ये हमेशा ट्रांसफार्मर के हाई वोल्टेज साइड में लगाए जाते हैं। जैसे अभी मैंने जो एग्जांपल लिया 66 K V by 11 K V transformer का, तो इसमें जो 66 के वी साइड है ये हाई वोल्टेज साइड है। तो मैं जो Tap Changer लगाऊंगा, जो टैप चेंजिंग मैं यूज़ करूंगा, ये टैप मैं 66 के वी साइड में लूँगा क्योंकि 66 के वी मेरी हाई वोल्टेज साइड है। अब आप ये पूछेंगे कि इसको हाई वोल्टेज साइड में ही क्यों लगाया जा रहा है, लो वोल्टेज साइड में हम क्यों नहीं लगाते। तो देखिए ट्रांसफार्मर की जो हाई वोल्टेज साइड होती है वहाँ पर करंट का मैग्नीट्यूड कम होता है, तो इसीलिए हम टैप हमेशा हाई वोल्टेज साइड में लगाते हैं क्योंकि लो करंट को इंटरप्ट करना आसान होता है as compare to high current. दूसरा रीज़न ये है कि ट्रांसफार्मर में जब हम लोग वाइंडिंग वाउंड करते हैं तो हाई वोल्टेज साइड हमेशा बाहर के साइड में वाउंड की जाती है। पहले लो वोल्टेज साइड वाउंड होती है, पहले लो वोल्टेज वाइंडिंग वाउंड होती है, उसके बाद एक इंसुलेशन की लेयर आती है, फिर हाई वोल्टेज वाइंडिंग वाउंड की जाती है। तो जो हाई वोल्टेज साइड है ये अपर पोर्शन में रहती है, तो इसीलिए अपर पोर्शन में आपकी जो वाइंडिंग है वहाँ से टैप निकालना आसान रहता है। तो ये भी एक रीज़न है कि हाई वोल्टेज साइड में ही टैपिंग्स नॉर्मली की जाती है। इस डायग्राम में भी दोस्तों आप देख सकते हैं, इस डायग्राम में आप देखिए कि नंबर ऑफ टर्न्स आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आप नंबर ऑफ टैप सिलेक्ट कर सकते हैं। जो टैप चेंजिंग ट्रांसफार्मर्स होते हैं वहाँ नंबर ऑफ टैपिंग्स का प्रोविजन होता है, जैसे 15% पे होगा, 20% पे होगा, 35% पे होगा, इस तरीके से नंबर ऑफ टैपिंग्स होती है। तो Tap Changer का काम ये होता है कि वो इन टैपिंग्स को सिलेक्ट करे, टैपिंग्स को सिलेक्ट करके नंबर ऑफ टर्न्स को चेंज करे, और जब आपके ट्रांसफार्मर में नंबर ऑफ टर्न्स चेंज होंगे तो उसका रिजल्ट आपको वोल्टेज चेंज होने पर भी दिखेगा। क्योंकि हमने ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो के बारे में पढ़ा है, ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो ये कहता है कि नंबर ऑफ टर्न्स जितने ज़्यादा होंगे वोल्टेज भी उतना ज़्यादा होगा। N two by N one equals to V two by V one, ये इक्वेशन होती है ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो की। तो नंबर ऑफ टर्न्स जितने ज़्यादा, एन टू अगर ज़्यादा है तो वी टू भी ज़्यादा होगा। नंबर ऑफ टर्न्स अगर कम होंगे तो वोल्टेज भी हमें कम मिलेगा। तो टैप चेंजिंग का काम यही है कि टैप चेंज करके आप नंबर ऑफ टर्न्स को वेरी करिए, जिसके प्रोपोर्शनली आपको वोल्टेज भी वेरी होता हुआ दिख जाएगा। अब दोस्तों बात आती है कि टैप चेंजिंग के टाइप्स क्या होते हैं। तो देखिए जो टैप चेंजर्स आते हैं ये नॉर्मली दो टाइप्स में डिवाइड होते हैं। एक होता है On load tap changer, एक होता है Off load tap changer. इसका मतलब ये है कि जैसे जो Off load tap changer होते हैं, इसका मतलब ये है कि अगर आपको टैप चेंज करना है तो पहले आपको ट्रांसफार्मर को डिस्कनेक्ट करना पड़ेगा। ट्रांसफार्मर में आपने जो सप्लाई दे के रखी है उसको पहले आपको आइसोलेट करना पड़ेगा। इसीलिए इसे Off load tap changer कहा जाता है कि अगर आपका ट्रांसफार्मर लोडेड है, अगर आपका ट्रांसफार्मर लोडिंग कंडीशन में है, तो फिर आप टैप चेंजिंग ऑपरेशन परफॉर्म नहीं कर सकते।
जो नॉर्मल डीटीआर होते हैं, जो डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर्स होते हैं, जैसे जो 2.5 एमवीए लेवल के जो ट्रांसफार्मर्स होते हैं, वहाँ पर normally off load tap changer ही यूज़ होता है। तो ऑफ लोड टैप चेंजिंग में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो प्रैक्टिकल इंडस्ट्रीज़ में आपको ध्यान देने वाली होती है वो ये है कि अगर आपको टैप चेंज करने की रिक्वायरमेंट पड़ रही है तो आप रनिंग कंडीशन में टैप चेंज नहीं कर सकते, नहीं तो ट्रांसफार्मर ट्रिप हो जाएगा। क्योंकि आपने उसमें off load tap changer use किया है तो पहले आपको ट्रांसफार्मर को ऑफ लोड करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप इस टैप को चेंज कर पाएंगे। वहीं अगर हम लोग On load tap changer की बात करें तो On load tap changer इसका एग्जैक्ट अपोजिट है। On load टैप चेंजिंग में आप ट्रांसफार्मर के रनिंग कंडीशन में भी टैप को चेंज कर सकते हैं, ट्रांसफार्मर के आउटपुट वोल्टेज को रेगुलेट कर सकते हैं। देखिए, जो बड़े-बड़े पावर ट्रांसफार्मर्स होते हैं, जो जनरेटिंग स्टेशंस में यूज़ होते हैं, ट्रांसमिशन नेटवर्क्स में यूज़ होते हैं, इतने बड़े वोल्टेज लेवल के ट्रांसफार्मर को बंद करके अगर आपको टैप चेंज करना पड़ रहा है तो आप इलेक्ट्रिसिटी की जो सप्लाई है वो कंटिन्यू दे ही नहीं पाएंगे। आपको अगर बार-बार टैप चेंज करना है तो आप बार-बार ट्रांसफार्मर को बंद नहीं कर सकते। इसीलिए जो बड़े ट्रांसफार्मर्स होते हैं, जैसे हमारे इंडस्ट्रीज़ में 35 एमवीए का एक ट्रांसफार्मर है जिसमें on load tap changer use किया गया है, तो इतना बड़ा ट्रांसफार्मर जिसकी रेटिंग 35 एमवीए है, उस ट्रांसफार्मर को मैं बंद करके बार-बार टैप चेंज नहीं कर सकता। मुझे एक ऐसा प्रोविज़न चाहिए कि ट्रांसफार्मर रनिंग कंडीशन में रहे, वो कंटिन्यूसली सप्लाई आगे सेंड करता रहे और उस दौरान ही मैं टैप भी चेंज कर पाऊँ। तो ये अगर आपको करना है तो फिर आपको On load tap changer का यूज़ करना पड़ता है। इस केस में अगर आपका ट्रांसफार्मर लोडेड है, ऑन लोड कंडीशन में है, तो भी आप टैप चेंज कर पाएंगे। तो दोस्तों, टैप चेंजिंग से रिलेटेड कुछ बातें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। पहला तो ये है कि Tap Changer हमेशा ट्रांसफार्मर के हाई वोल्टेज साइड में ही इंस्टॉल किया जाता है, हाई वोल्टेज वाइंडिंग से ही टैप इसका लिया जाता है। दूसरी चीज़ आपको जो ध्यान में रखनी है वो ये है कि अगर आपके सिस्टम में off load tap changer use किया है तो जब तक आप ट्रांसफार्मर को ऑफ लोड नहीं कर लेते, जब तक आप ट्रांसफार्मर की सप्लाई आइसोलेट नहीं कर लेते, आप उसका टैप चेंज नहीं कर सकते। तीसरी चीज़ जो आपको ध्यान में रखनी है वो ये है कि टैप को चेंज करने का मतलब ये होता है कि ट्रांसफार्मर के जो नंबर ऑफ टर्न्स है मैं उसको वेरी करूं। अगर आप ट्रांसफार्मर के नंबर ऑफ टर्न्स को वेरी करेंगे तो उससे आपका वोल्टेज भी प्रोपोर्शनली वेरी होगा। अब एक सवाल आपको ये भी आएगा कि टैप बढ़ाने से वोल्टेज बढ़ेगा कि टैप बढ़ाने से वोल्टेज कम होगा, ये कैसा होता है? जैसे 66 केवी बाय 11 केवी का ट्रांसफार्मर हमने जो देखा, तो Tap Changer लगा हुआ है 66 केवी साइड में, पर वोल्टेज मैं वेरी कर रहा हूँ 11 केवी के साइड में।
तो जब आप ट्रांसफार्मर का टैप वेरी करेंगे तो हाई वोल्टेज साइड के नंबर ऑफ टर्न्स वेरी होंगे। जब आप टैप बढ़ाएंगे तो सेकेंडरी साइड का वोल्टेज भी बढ़ेगा। अगर मेरा जो वोल्टेज है वो 10.6 केवी हो गया है और मुझे उसे 11 केवी करना है तो मैं टैप की पोजीशन बढ़ाऊंगा। मैं जैसे जैसे टैप बढ़ाऊंगा वैसे वैसे ट्रांसफार्मर का आउटपुट वोल्टेज बढ़ेगा। अगर मैं टैप कम करूंगा तो ट्रांसफार्मर का आउटपुट वोल्टेज भी कम होगा। तो अगर मेरा वोल्टेज 11.6 केवी है, मुझे उसे कम करके 11 केवी पे लाना है तो मैं टैप कम करूंगा। अगर मेरा वोल्टेज 10.6 केवी है और मुझे उसे बढ़ा के 11 केवी पे लाना है तो मैं टैप पोजीशन को बढ़ाऊंगा। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपसे मिलता हूं कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.